हेलो my YouTube family, नमस्कार। मैं शिखा अपनी वीडियो में आप लोगों का मोस्ट एंड मोस्ट welcome करती हूँ। आइए आज बहुत ही डिलीशियस और परंपरागत खीर बनाते हैं, जो सबके घर में ओकेजनली बनता ही है। हर कोई बना के खाता है, हफ्ते में एक दो दिन ज़रूर बनता है सबके घर में, लेकिन अलग अलग तरीके से बनता है। इसके लिए हम इंग्रेडिएंट जो लिए हैं, चलिए देखते हैं। चावल लेंगे, इसमें हम चावल मंसूरी चावल लिए हैं, सोना मंसूरी जो होता है। और हमेशा खीर के लिए चावल का चुनाव हम छोटे चावलों से करेंगे। हमको लंबा चावल, बड़ा चावल, मोटा चावल ये सब नहीं लेना है। स्टार्च वाला चावल लेना है जिसमें स्टार्च हो। इसको हम तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे, रगड़ रगड़ के इस तरह से हाथों से हम इसको वॉश कर लेंगे। और जब तक पानी ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे तब तक हम इसको वॉश करेंगे इस तरह से। उसके बाद हम उसको भिगा देंगे पानी में। पानी में हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसको सोक करने के लिए रख देंगे। आप देखेंगे दस से पंद्रह मिनट बाद चावलों में एक लकीर सी बन जाएगी। आप देख पा रहे हैं इस तरह से एक लाइन लाइन सी चावलों में बन। यहाँ पे हम पानी को ड्रेन कर देंगे, इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहने देंगे। उसके बाद हम चलते हैं चावलों को फ्राई करने की तरफ। एक लीटर दूध के लिए हम यहाँ डेढ़ सौ ग्राम चावल लिए हैं। भारी बॉटम की कढ़ाई में एक हम एक चम्मच घी डाले हैं। घी गर्म हो जाए तो इसमें हम चावलों को टॉस करेंगे। दो से तीन मिनट हम मीडियम फ्लेम पे इस तरह से चावलों को टॉस करेंगे। चावलों को हमको कलर नहीं चेंज करना है, थोड़ा सा बस हम इसको भून के निकाल लेंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। खीर में हमेशा चावलों को हम छोटा, पतला या टुकड़ी में ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनता है खीर। यहाँ पे देखिए शाइनिंग आ गया है चावलों में। और यहाँ इसी कढ़ाई में हम दूध लेंगे। दूध हमारा Full fat milk ही होना चाहिए, मलाई हमको निकालना नहीं है। और कच्चा दूध है तो भी अच्छा रहता है। और इसमें हम इसको चलाते हुए अच्छे से बॉयल आने तक वेट करेंगे। दूध में बॉयल आ गया है तब हम इसमें चावल को डालेंगे।
और दूध को हमेशा किनारे से चलाइए ताकि इसमें जो मलाई रहती है उसी में मिक्स होते रहे। और भा, भारी तले की कढ़ाई लेके आप उसी में बनाइए। जब भी खीर बनाएं भारी बॉटम के बर्तन में बनाएं, उससे खीर जलता नहीं है। और इस तरह से चावलों को हम पकाएंगे चलाते हुए, और नीचे से चलाइए ताकि नीचे ना पकड़े तले से। इस तरह से खुरच खुरच के हम इसको चलाएंगे। और चावल को देखेंगे, चावल पक गया है, थोड़ा बहुत और पकना बाकी है। चावल हमारा एकदम पक गया है। यहाँ पे जितना हम चावल लिए थे उतना ही हमको चीनी लेना है। आप कम भी ले सकते हैं, कम मीठा पसंद करते हैं तो, लेकिन खीर मीठी ही पसंद आती है सबको। यहाँ पे किशमिश डालेंगे, बादाम टुकड़े में, काजू, और यहाँ पे मखाना डाले हैं एक बाउल, कसा हुआ नारियल, सभी को डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पकाएंगे, दो से ढाई मिनट और हम इसको पकाएंगे। और लास्ट में यहाँ पे फ्लेवर के लिए हम इलायची डाले हैं। इलायची आप तुरंत कूट के डालिए और छिलके को आप चाय में इस्तेमाल कर लीजिए, छिलकों को इसमें मत डालिए क्योंकि मुंह में आता है छिलका तो अच्छा नहीं लगता। हाँ फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट करिए। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक कर सकते हैं और नहीं पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन अपना कमेंट ज़रूर दीजिएगा। वीडियो आपको कैसी लगती है। यहाँ लास्ट में हम दो चम्मच गुड़ डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा आता है। आप एक बार इस तरह से खीर बना के ज़रूर ट्राई करिए घर पे। और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख दिए थे और देखिए बहुत ही अच्छी खीर बनके तैयार हुई है। जितनी ये ठंडी होगी उतनी ही अच्छी बनेगी और लच्छेदार खीर बनके रेडी हो गई है। चलिए सर्व करते हैं। आप भी इस तरह से त्योहारों में मेहमानों के आने पे या फिर अपने लिए खीर बना सकते हैं। बहुत ही झटपट बन के तैयार होती है। इसको बनाने में हमको दस से बारह मिनट का समय लगा है।
अब देख पा रहे हैं बहुत ही डिलीशियस खीर बनके तैयार हुआ है। हमारी दादी नानी इसी तरह से बनाती थी। आप बिना भुने भी चावलों को डायरेक्ट दूध में पका सकते हैं, लेकिन उतना अच्छा टेस्ट उसका नहीं आता है जो घी में भून के चावल बनाया जाता है उसका आता है। देखिए, वीडियो पूरी देखने के लिए थैंक यू.